नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel RK योजना पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension लाभार्थियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी एक pension धारक हैं, सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी भी pension बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, सभी pension लाभार्थी ध्यान दें, 27,000 pension राशि रिजेक्ट हो चुकी है। ये pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर नहीं की गई है। आखिरकार ये pension राशि रिजेक्ट होने का क्या कारण है, किस वजह से ये pension राशि रिजेक्ट हुई है, ये सभी इंफॉर्मेशन डिटेल वाइज में इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, बात हो रही है यूपी pension योजना के बारे में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से सभी दिव्यांग, विधवा, तलाकशुदा और ओल्ड एज, इन सभी pension धारक को 1000 रुपये प्रति महीना सरकार pension राशि देती है। लेकिन हर महीने ये pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर नहीं करती। तिमाही pension राशि इस राज्य में सरकार देती है, यानी कि 3 महीने के अंतराल पर यह pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर सरकार की तरफ से की जाती है। अब देखिए, 3 महीने की ये pension राशि 3000 रुपये हो जाती है। वर्ष 2024 के अंतर्गत अब तक उत्तर प्रदेश राज्य में पहली किस्त का पैसा ट्रांसफर कर दिया गया है, यानी कि जो पहली इंस्टॉलमेंट थी वह अप्रैल, मई और जून महीने की थी। अप्रैल, मई, जून महीने की 3000 रुपये, जो कि पहले ही 31 जुलाई 2024 से पहले सभी दिव्यांग, विधवाएं, विधवा महिला, तलाकशुदा महिला और कुष्ठ अवस्था सभी को ये pension राशि दे दी गई थी। अब देखिए, इसी बीच उत्तर प्रदेश राज्य में एक pension योजना और चलाई जा रही है, जिसका नाम है कुष्ठ अवस्था pension योजना।
देखिए, दिव्यांग पेंशन योजना अलग है और कुष्ठ अवस्था पेंशन योजना अलग है। दिव्यांगों को 1000 रुपये प्रति महीना सरकार pension राशि देती है, लेकिन जो कुष्ठ अवस्था पेंशन धारक है, लेप्रोसी से जो ग्रस्त व्यक्ति हैं, कुष्ठ हैं, जिनकी pension बनी हुई है, उनको सरकार 3000 रुपये प्रति महीना यानी कि हर महीने 3000 रुपये pension राशि सरकार की तरफ से उनको दी जाती है। समझ गए। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ व्यक्ति की एक pension पेमेंट यहाँ पर आप देख रहे हैं। अब जो इन्फॉर्मेशन, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वे हमने पहले ही हाइड की हुई है। यहाँ पर हम आपको समझाना चाहते हैं, थोड़ा सा ध्यान से आपको समझना है। अब देखिए यहाँ पर लेप्रोसी लिखा हुआ है, यानी कि आप समझ चुके हैं ये एक कुष्ठ व्यक्ति की pension है। देख रहे हैं 9000 रुपये यहाँ पर लिखे हुए हैं और 20 जून रिक्वेस्ट की गई, 20 जून को वैलिड हो गया और जो फंड स्टेटस है ये भी अप्रूव्ड हो गया था। कब हुआ, किस तारीख में, 25 जून को। अब जो राजकोष अधिकारी होते हैं उनके साइन किए गए हैं 25 जून को। अब देखिए ये पहला स्टेप, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। अब 6 स्टेप्स की प्रक्रिया में pension राशि बैंक खाते में दिव्यांग और कुष्ठ अवस्था लाभार्थी बैंक खाते में सरकार की तरफ से ट्रांसफर कर दी जाती है। अब देखिए यहाँ पर आप ये लिखा देख रहे हैं, जो 9000 रुपये हैं ये बैंक ट्रांजैक्शन डेट है और 9000 रुपये किस तारीख में क्रेडिट किए गए हैं इन लाभार्थी बैंक खाते में, 27/6/2024, यानी कि 27/6/2024 को इनको 9000 रुपये एक साथ मिल चुके हैं 3 महीने के, बैंक खाते में सरकार की तरफ से क्रेडिट कर दिए गए हैं। अब प्रॉब्लम कहां पर आ रही है ये बात है, थोड़ा ध्यान से आपको समझना है। और देखिए यहां पर हम आपको नीचे लिए चलते हैं। इससे पहले आप ये देख लीजिएगा, यहाँ पर पेमेंट डिटेल लिखा हुआ है। अब जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है, जैसे हमने आपको कहा, वे पहले ही हाइड कर दी गई है। अब जितने भी उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले कुष्ठ अवस्था pension धारक हैं या दिव्यांग पेंशन धारक हैं, इनकी pension के नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है। किस प्रकार का परिवर्तन है ये भी हम यहाँ पर प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं अकाउंट बेस्ड, यानी सरकार की तरफ से इनको अकाउंट बेस्ड पेमेंट किया जाता है और 6 स्टेप्स में pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर इनके कर दी जाती है। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे 18,000 रुपये ये pension अमाउंट है और ये रिजेक्ट हो गई थी किस तारीख में, 23 सितंबर 2024। ये 18,000 रुपये pension राशि रिजेक्ट हुई और इनको pension नहीं मिल पाई। अब यहाँ पर आप अकाउंट बेस्ड लिखा देख रहे हैं। अब नियमों में परिवर्तन ये किया गया है कि जितने भी उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले दिव्यांग हो या कुष्ठ अवस्था pension धारक हो, अब इनको भी आधार बेस्ड पेमेंट सरकार की तरफ से किया जाएगा। इनको भी आधार बेस्ड पेमेंट किया जाएगा। पहले मिलता था अकाउंट बेस्ड, लेकिन अब जितनी भी भविष्य में मिलने वाली pension राशि होगी सभी को आधार बेस्ड पेमेंट किया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या कार्य करना है, NPCI। अब ये NPCI क्या होता है? National Payment Corporation of India. ये NPCI की फुल फॉर्म है। ये आपके बैंक खाते से लिंक होनी चाहिए, DBT आपका इनेबल होना चाहिए, यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, ये आपका एक्टिव होना चाहिए, तभी pension राशि अपने बैंक खाते में आप प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए ये यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है 23 सितंबर को। अब एक नया अपडेट और जारी किया गया। अब यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, यहाँ पर 27,000 रुपये ये pension राशि है, 27,000 रुपये। पहले आपने क्या देखा? देखिए पहले आपने देखा कि इनको जो पेमेंट सरकार करने वाली थी अकाउंट बेस्ड, लेकिन pension को रोक लिया गया। किस वजह से रोका? जैसे हमने आपको कहा कि सरकार इनको अब आधार बेस्ड पेमेंट करेगी। अब यहां से ये हट चुका है और आधार पर ये अपडेट कर दिया गया है। इन लाभार्थी ने जो ये pension धारक हैं NPCI mapping करा ली है, DBT भी इनका इनेबल हो चुका है। तो आपको भी ये कार्य करना है यदि आप pension राशि अपने बैंक खाते में प्राप्त करना चाहते हैं, अन्यथा आपकी pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर नहीं कर दी जाएगी। भविष्य में किसी भी महीने की आप pension राशि प्राप्त नहीं कर पाएंगे। अब देख रहे हैं ये यहाँ पर चुनाव हो चुका है आधार बेस्ड। अब जितनी भी इनको pension मिलेगी आधार बेस्ड ही सरकार की तरफ से की जाएगी। ये एक pension रूल चेंज हो चुका है, pension नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है। आधार इनको पेमेंट किया जाएगा 27,000 रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख रहे हैं, लेकिन ये रिजेक्ट हो चुकी है। जी हाँ, अब ये रिजेक्ट हो चुकी है। रिजेक्ट किस वजह से हुई? ये एक टेक्निकल एरर है। जी हाँ, ये एक टेक्निकल एरर है, ये तो अपडेट कर दिया गया है। अब जल्द ही इनको 30 सितंबर से पहले कभी भी इनके बैंक खाते में pension राशि को ट्रांसफ़र सरकार कर सकती है। देखिए 30 सितंबर में हो जाए या फिर 30 सितंबर के बाद भी हो सकती है। सरकार की तरफ से कोई भी तारीख अपडेट नहीं की गई, कोई भी घोषणा जारी नहीं की गई है। अब देखिए सभी को एक साथ pension राशि दी जाएगी। उत्तर प्रदेश में कई हजार और कई लाख दिव्यांग और कुष्ठ अवस्था pension धारक हैं जिनको सरकार pension राशि देती है। अब किसी एक को नहीं, दो को नहीं, सभी को एक साथ pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी। तो इसी वजह से हो सकता है 30 सितंबर से पहले या फिर 30 सितंबर के बाद कभी भी आपके बैंक खाते में ये pension राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये रिजेक्ट हुआ है ना, तो यह एक विभाग की तरफ से टेक्निकल एरर है। यदि आप pension लेना चाहते हैं तभी आपको प्राप्त होगी, तब आपका बैंक खाता NPCI से मैपिंग होगा, DBT enable होगा। देखिए, बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनको मालूम नहीं है ये कार्य आप कैसे पूरा करा सकते हैं। देखिए, DBT और NPCI mapping कराने के लिए आपके पास आपका आधार कार्ड होना चाहिए। आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। और जिस बैंक में आपका बैंक खाता है, चाहे SBI में हो, केनरा बैंक में हो, पंजाब नेशनल बैंक में हो, उस बैंक की पासबुक आपके पास होनी चाहिए। अब मान लीजिए आपका बैंक खाता SBI में, फॉर एग्जांपल आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, तो उस बैंक में आपको जाना है ब्रांच में, ठीक है, अपनी पासबुक लेकर, अपना मोबाइल नंबर लेकर जो आपके आधार कार्ड से लिंक है, और आधार कार्ड लेकर, ये तीन डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने हैं और बोलना है कि हम सरकार से इस स्कीम का बेनिफिट लेना चाहते हैं, तो कृपया करके ये हमारा NPCI आप मैपिंग कर दीजिएगा, DBT enable कर दीजिए ताकि हमें आधार बेस्ड पेमेंट मिल सके। तो वहाँ पर अधिकारी ये कार्य आपका कर देंगे। इसमें आधार कार्ड की डिटेल आपकी मांगी जाएगी, हो सकता है OTP based किया जाए या फिर बायोमेट्रिक के माध्यम से किया जाए, और इसमें आपकी बैंक की इंफॉर्मेशन भी आएगी, तभी आपका NPCI mapping हो पाएगा। जैसे ही कार्य पूरा हो जाएगा फिर आपको आधार बेस्ड पेमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। अभी तक देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य में पहली किस्त तो अप्रैल मई जून की मिल चुकी है। अब सरकार जुलाई अगस्त सितंबर महीने की जो pension राशि है वह सभी विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिलाएं और ओल्ड एज pension धारकों को मिल चुकी है, क्योंकि इनको पहले से ही आधार बेस्ड पेमेंट सरकार ने करना तय कर दिया गया था। पहले से इनको आधार बेस्ड पेमेंट मिल रहा था, लेकिन विकलांगों को और कुष्ठों को क्यों नहीं मिला? क्योंकि इनका अकाउंट बेस्ड था। अब नियम में परिवर्तन कर दिया गया, इनको भी अब आधार बेस्ड पेमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। और जल्द ही जो इन लाभार्थियों की pension राशि है जुलाई अगस्त सितंबर महीने की, इनको एक साथ सभी को pension राशि जल्द ही दे दी जाएगी। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।